हाय एवरीवन, स्टार्ट करते हैं आज के एडिटोरियल को जिसमें हम डिस्कस करने वाले हैं। आपने सुना ही होगा, हमारी जो स्पेस एजेंसी है इसरो, उसने पिछले दिनों एक रॉकेट लॉन्च किया था जिसमें दो सैटेलाइट भेजे थे उसके साथ, और उस रॉकेट का नाम था क्या, एस एस एल वी। तो ये जो पूरा का पूरा रॉकेट को या जो सैटेलाइट है उनको भेजना पूर्णतः असफल हो गया। लास्ट स्टेज में इसरो का कम्युनिकेशन इस रॉकेट से छूट गया, इस सैटेलाइट से छूट गया। तो ये सब चीज़ें डिस्कस करेंगे। इसका टाइटल भी आप देख पा रहे होंगे, space to learn. Space to learn यहाँ पर दो मीनिंग निकल रहे हैं। एक स्पेस का मतलब हो गया है कि जो पूरा का पूरा अंतरिक्ष है वो मायने रखता है एक स्पेस। दूसरा स्पेस ये हो जाता है कि थोड़ा सा भी ये स्पेस है कि आप इस चीज़ को सीखो कि आपको क्या गलतियाँ हुई और उसको फिर से ना दोहराओ। तो ये दोनों मायनों में इस स्पेस का आप क्या निकाल सकते हो, मतलब निकाल सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं एडिटोरियल को। स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया तो please hit the subscribe button and also join our Telegram channel, जहां पर मैं इसकी पीडीएफ आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, है ना। तो the booming excitement over the maiden launch of the Indian Space Research Organisation new rocket the small satellite launch vehicle turn to disappointment soon after. तो यहाँ पर आपको small satellite launch vehicle S S L V का फुल फॉर्म से ही आपको समझ में आ रहा होगा कि ये किस प्रकार का रॉकेट था। छोटे सैटेलाइट को भेजने वाला रॉकेट था और ये थोड़ा सा डिसअपॉइंटमेंट वाली बात हुई क्योंकि जिस प्रकार का एक्साइटमेंट था सुबह से, मॉर्निंग से, और फिर शाम को जैसे ये खबर सुनने को मिली कि ये पूरा का पूरा मिशन फेल हो गया, तो कहीं ना कहीं वो जो खुशी थी, जो जोश था, वो डिसअपॉइंटमेंट में बदल गया। This was because the satellite that the vehicle was carrying failed to be placed into the desired orbit and were lost. तो यहाँ पर ये सब हुआ इसलिए कि हम जिन सैटेलाइट को जिस पर्टिकुलर कक्षा में भेजना चाह रहे थे उस कक्षा में ना पहुंचकर वो क्या हो गया, वापस पृथ्वी पर आकर गिर गया और आग लग गई। Breaking a tradition of withdrawal and silence after a failed mission, ISRO announced the detailed details of why the satellite were lost without losing time. तो यहाँ पर इसरो ने क्या किया कि जैसे ही वो लॉस्ट हुआ तो इसरो ने तुरंत हर एक चीज़ सबके सामने रख दी कि आखिरकार वो चीज़ें क्यों ख़राब हुई, क्यों हम इस सैटेलाइट लॉन्च में असफल हुए, और बगैर किसी देर करते हुए इसरो ने सबके सामने पूरे का पूरी चीज़ बता दी। The three stage of the S S V rocket with their solid propelled performed as expected and detached smoothly to raise the remaining stage through the determined trajectory. तो यहाँ पर अगर बात करें कि जब रॉकेट सैटेलाइट से अलग होता है तब तक सब कुछ स्मूथली चल रहा था और सब चीज़ें प्रॉपरली क्या थी, अच्छी तरीके से चल रही थी, ठीक है। लेकिन क्या मालूम क्या हुआ, लोगों का कम्युनिकेशन टूट गया और हम जिस कक्षा में पहुंचाना चाहते थे उपग्रह को उस कक्षा में नहीं पहुंच, पहुंचा। आपको मालूम होगा पृथ्वी के चारों तरफ कई प्रकार की कक्षाएं होती हैं, उपग्रह जो होते हैं पृथ्वी के चारों तरफ घूमते हैं। तो इस आयाम में, इस प्रक्रिया के अंदर क्या होता है, कोई उपग्रह आपको किसी अलग अलग ज़रूरत के हिसाब से आप उनकी कक्षा निर्धारित करते हो, ठीक है। मान लो अगर आपको ऐसा चाहिए कि पूरे के पूरे वर्ल्ड में उस उपग्रह की आपको सेवाएँ चाहिए तो आप ज़्यादा हायर कक्षा में उस उपग्रह को लगाओगे। अगर आप सोचते हो कि सिर्फ सिर्फ एक पर्टिकुलर रीजन में उस उपग्रह की आपको क्या चाहिए, सेवाएँ चाहिए या उस उपग्रह का यूज़ करना है, तो आपकी कक्षा अलग होगी, ठीक है। तो ये उस कक्षा में प्रॉपर पहुँच नहीं पाया और गिर गया। However in terminal stage there was malfunctioning of sensor which led to the satellite being placed in elliptical orbit instead of 356 kilometre low earth circular orbit. तो यहाँ पर क्या हुआ, जो सेंसर लगा हुआ था उसमें कहीं ना कहीं कुछ खराबी आ गई उस सैटेलाइट की, तो उससे क्या हुआ, वो 356 किलोमीटर जो पृथ्वी से जिसकी 356 किलोमीटर दूरी होती है उसे बोलते हैं लो अर्थ ऑर्बिट, उसकी बजाय वो कहाँ पर इलेप्टिकल ऑर्बिट में शिफ्ट हो गया या वहाँ पर चला गया। मतलब पहुँचाना था लो अर्थ ऑर्बिट में, लेकिन वो इलेप्टिकल ऑर्बिट में पहुँच गया। ये ये थोड़े से साइंस के टर्म है, लेकिन आप इसको इस प्रकार से समझ सकते हो कि आप हाथ में गेंद ले लो, गेंद के ऊपर चारों तरफ आप देख लो तो ये समझ लो गेंद आपकी क्या है, अर्थ है, और अर्थ के चारों तरफ जो डिस्टेंस है आप समझ लो कितनी भी डिस्टेंस आप ऊपर कर सकते हो, तो उस हिसाब से आप इमेजिन कर सकते हो। The short axis of elliptical orbit achieved was small and height of the satellite were above the earth was only about the 76 kilometre. तो यहाँ पर जो शॉर्ट एक्सेस थी इलेप्टिकल ऑर्बिट की वो अचीव्ड हो, जो हो, हो गई थी। Small and height satellite were above the, जो भी हाइट थी सैटेलाइट की वो अर्थ से लगभग 76 किलोमीटर थी। At this height the atmospheric drag would hinder the progress of the satellite and if a huge thrust is not provided the object would lose height and fell back to the earth. तो ये वो स्टेज होती है 75 किलोमीटर से ऊपर वाली कि यहाँ पर अगर सैटेलाइट को एक प्रॉपर प्रपल्सन या प्रॉपर वजन या प्रॉपर फोर्स नहीं दिया गया, प्रॉपर ढकेला नहीं गया, तो क्या होता है कि यहाँ से सैटेलाइट वापस आ जाता है। और ये क्यों आ जाता है? ये होता है एटमॉस्फेरिक कंडीशन के कारण। तो वो कहीं ना कहीं वो चूक हो गई कि वापस से ये सैटेलाइट अर्थ के अंदर आ गए और जाके समुद्र में गिर गए। Perhaps burning up in case it will be very very lost to the control room. तो यहाँ पर हो सकता है फिर उसके जलने से कंट्रोल रूम से उन सैटेलाइट का संबंध टूट गया। This is what happened to the two satellite being carried by the S S L V. और यह सब जो था जो एस एस एल वी के साथ हुआ, ठीक है। The S S L V has been promoted as a next workhorse rocket of ISRO after the polar satellite launch vehicle. तो यहाँ पे जो एस एस एल वी था ये इसरो के द्वारा बहुत अच्छा तरीके से प्रमोट किया जा रहा था। क्यों? क्योंकि क्या होता है, जो छोटे-छोटे देश होते हैं वो छोटे-छोटे उपग्रह बनाते हैं। जब छोटे-छोटे उपग्रह बनाते हैं तो वो चाहते हैं कि वो, वो उपग्रह उनके देश के ही चारों तरफ घूमे।
तो फिर वो क्या करते, वो देश वो हमसे सेवाएँ लेते। अगर ये पूरा का पूरा लॉन्च सफल हो जाता तो वो हमसे सेवाएँ लेते और हमें बहुत ही मात्रा में फ़ायदा मिलता है, क्योंकि फिर वो सेवाएँ लेते तो नो डाउट पैसा भी अच्छा खासा पे करते। तो ये चीज़ें हैं। Measuring just two metre in diameter and with height of thirty seven thirty five metre, it is indeed smaller than the P S L V which has been used in place of satellite of wide range of masses. तो यहाँ पर सबसे बड़ी खासियत इस रॉकेट की ये है कि इसे आप जल्दी से इंस्टॉल कर सकते हो, बहुत छोटा है पी एस एल वी के कंपैरिजन में, और आप इसे तुरंत दो या से तीन दिनों के अंदर लॉन्च भी कर सकते हो। तो अगर ये सफल हो जाता तो इसरो अगर चाहता तो हर एक तीन दिन में कुछ ना कुछ रॉकेट भेजता रहता अंतरिक्ष के अंदर। The fact that P S L V carries smaller, smaller satellites too, it's something of the overkill, and those with masses up to 500 kilogram can be sent up using the S S L V instead. तो यहाँ पर जो एक फैक्ट ये भी है कि P S L V carries smaller satellite too, ये पी एस एल वी छोटे सैटेलाइट भी कैरी कर सकता है, ऐसा नहीं है। इस समथिंग is overkill. तो यहाँ पर ये ऐसा हो जाता है कि आप इतना बड़ा रॉकेट यूज़ कर रहे हो छोटे सैटेलाइट के ले जाने के लिए, and those with masses up to 500 kilogram can be sent using the S S L V instead. तो यहाँ पर जो पी एस एल वी, मान लो आपको छोटे सैटेलाइट भेजने हैं और छोटे सैटेलाइट का वजन मैक्सिमम कितना होता है 500 के जी, तो वो आप एस एस एल वी से भी भेज सकते हो। तो वो क्यों हम इतनी बड़ी पी एस एल वी का यूज़ करें, क्योंकि उसमें खर्चा भी आपका ज़्यादा आता है। The S S L V use solid propelled and this is the more economical and easier to handle than the liquid propelled stage of the P S L V. तो यहाँ पर अगर हम बात करें एस एस एल वी की, तो वो सॉलिड प्रोपेल्ड यूज़ करता है बजाय इसके कि P S L V liquid propelled करता है। ठीक है, ईंधन की बात हो रही है, ये दो अलग-अलग टाइप के ईंधन है। ठीक है, लिक्विड में जितनी भी गैस हैं वो सब आ जाती हैं। आपको मालूम होगा जैसे जीप है, कार है, दो प्रकार की चीज़ों से चलती है, L P G liquid petroleum gas, दूसरा चलता है पेट्रोल और डीजल से। ठीक है, तो इसी प्रकार के रॉकेट में भी अंतर होता है उनके ईंधनों में। The S S L V has the flexibility to launch multiple satellite and satellite can be launch on demand as the rocket requires minimum launch infrastructure. तो यहाँ पर जो एस एस एल वी की खासियत ये थी कि ये बहुत फ्लेक्सिबल है, आप कहीं पर भी इसको इंस्टॉल कर दो, कितने ही जल्दी इंस्टॉल हो जाता है दो से तीन दिन के अंदर। साथ ही साथ आपको जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो बहुत ही कम ज़रूरत होती है इसके लॉन्च के लिए। तो ये कुछ खासियत थी एस एस एल वी की। All these feature make it very attractive for commercial earth observation and communication. तो यहाँ पर ये सब जो फीचर थे बड़े ही अट्रैक्टिव थे, क्योंकि इससे क्या होता है, जो उपग्रह सेंड करने का जो खर्चा है वो कम हो जाता है, और जब खर्चा कम हो जाएगा तो ज़्यादा से ज़्यादा देश हमें ही प्रेफर करते इस प्रकार की सेवाएँ लेने के लिए। This time All those feature make it very economic uh, Earth observation. Strategically too, it makes sense to separate the range of mass being carried. This time, however, success was not to be end. It the 135 kg Earth observation satellite EOS-2 and the 8 kg nano satellite Azadi Sat were both lost. तो यहाँ पर एक चीज़ तो ये है कि हम सक्सेसफुल नहीं हुए और ऊपर से हमारे दो सैटेलाइट जो थे E O S zero two and एक नैनो सैटेलाइट या जिसे आज़ादी सैटेलाइट भी आप कह सकते हो, वो दोनों के दोनों लॉस्ट हो गए। What stood out in this episode was direct communication of S. Somanath, chairperson ISRO, and making available the initial analysis quickly for the benefit of all concerned. तो यहाँ पर जो हमारे चेयरमैन हैं इसरो के, उन्होंने ये कहा कि हम इनिशियल एनालिसिस पर ये जो जो भी उन्होंने बातें कही वो इनिशियल एनालिसिस पे कहीं और वो सब उन्होंने कहा कि हम इन सब चीज़ों पर गौर कर रहे हैं और जो भी चिंताएं हैं उन पर हम गौर कर रहे हैं। It is well known that space agency around the world invest in testing much more than India does. तो यहाँ पर अगर हम दूसरी स्पेस एजेंसी की बात करें पूरे के पूरे वर्ल्ड के अंदर, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा टेस्टिंग पर समय खर्च करती हैं जितना कि इंडिया खर्च नहीं करता। अब इसमें ये भी हो जाता है कि अगर आप एक टेस्ट करते हो तो उसको आपको पैसे चुकाने पड़ते हैं, खर्चा होता है। तो इंडिया के पास हो सकता है उतना बजट ना हो तो इंडिया उतना टेस्ट ना करता हो। India's approach through the seemingly economical might extract a cost at some point. तो यहाँ पर इंडिया की जो स्ट्रेटजी होती है वो कहीं ना कहीं इस प्रकार से होती है कि वो आर्थिक रूप से भी वायबल हो, तो हो सकता है ये सम पॉइंट पर कहीं ना कहीं एक नेगेटिव पॉइंट बन जाता हो इंडिया के लिए। Success in such circumstances is remarkable and failure a lesson that come at cost. तो यहाँ पर सक्सेस अगर किसी भी चीज़ पे होती है तो वो कहीं ना कहीं कुछ सीमा तक आपके लिए बहुत ही रिमार्केबल होती है, लेकिन अगर फेलियर आती है तो वो आपको कुछ ना कुछ लेसन सिखा के जाती है और उसके लिए आपको कीमत भी अदा करनी पड़ती है। तो ये पूरा का पूरा आज का एडिटोरियल था। तो I hope आपको ये पसंद आया होगा। So thank you for this editorial.